Hello everyone, welcome to M M academy. मैं हूं Shashank_Lakhera और रिसेंटली आपने न्यूज़ में सुना होगा कि पाकिस्तान का जो तालिबान है उसने सीज फायर जो है पाकिस्तान की सरकार से यहाँ पे एंड कर दिया है, मतलब ख़त्म कर दिया है। और Pakistani Taliban को Tehreek-e-Taliban Pakistan के नाम से जाना जाता है और ये वही ऑर्गेनाइजेशन है जिसने 2014 में आर्मी स्कूल पे अटैक किया था। ये वही ऑर्गेनाइजेशन है जिसने 2014 में पेशावर में जो आर्मी स्कूल है वहां पे अटैक किया था। उस समय हुआ क्या था कि सात आर्म्ड टेररिस्ट जो है वो आर्मी स्कूल पे गए, वहां पे आर्मी ऑफिसर्स के बच्चे पढ़ते थे और ऐसा नहीं था कि बच्चे यहाँ पे भाग रहे हैं और ये पीछे से गोली चला रहे हैं। उन्होंने बच्चों को एक लाइन से लिटा के पॉइंट ब्लैंक पे जो है गोली मारी थी और करीब इस अटैक में करीब डेढ़ सौ लोगों की जो है यहाँ पे जान गई थी, जिसमें से एक सौ चौंतीस यहाँ पे स्टूडेंट थे। और आज से करीब कुछ दिनों पहले मैंने एक शॉर्ट्स बना के अपलोड किया था जिसमें यह बताया था कि पाकिस्तान ने ceasefire एग्रीमेंट जो है यहाँ पे साइन कर लिया है टेररिस्ट के साथ। तो Tehreek-e-Taliban Pakistan जो है उसके साथ पाकिस्तान की सरकार ने एक ceasefire एग्रीमेंट को जो है यहाँ पे साइन कर लिया था। लेकिन अब इन्होंने ये अनाउंस कर दिया है यूनिलेटरली कि पाकिस्तान का जो तालिबान है वो इस ceasefire को यहाँ पे खत्म करता है, आगे कोई भी शांति की बात जो है यहाँ पे नहीं की जाएगी। मतलब अब जो है ये कुछ बहुत ही बड़ा यहाँ पे प्लान कर रहे हैं। मतलब हो सकता है कि पाकिस्तान में एक बहुत ही बड़ा अटैक जो है हमको देखने को मिले। और देखो आज के समय पाकिस्तान की स्थिति आपको भी पता है और मुझे भी पता है, कई वीडियोस में जो है मैंने बताया है कि पाकिस्तानी रुपया टूटता जा रहा है, इनकी इकोनॉमी डाउनफॉल पे जा रही है, पेट्रोल के प्राइसेस बढ़ते जा रहे हैं। तो इन शॉर्ट पाकिस्तान की जो स्थिति है वो बहुत ही ज्यादा खराब है। और करीब एक महीने के ceasefire के बाद अब जो Tehreek-e-Taliban Pakistan है उसने ये अनाउंस कर दिया कि हम इस ceasefire को यहाँ पे एंड कर रहे हैं। और ये एक और आर्टिकल है नवभारत टाइम्स का, पाकिस्तान के खुखार आतंकी संगठन TTP ने तोड़ा संघर्ष विराम, अब क्या करेंगे इमरान खान। सो बेसिकली ये बहुत ही बड़ा क्वेश्चन है कि अब पाकिस्तान की सरकार यहाँ पे क्या करने वाली है। तो काफी कुछ जो है पे डिस्कस करेंगे। उसके पहले अगर आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो आप हमारे कोर्सेज के थ्रू कर सकते हो। आपको करना क्या होगा, ऐप को डाउनलोड करना होगा, फिर आपको यहाँ पे साइन अप करना है। आप दो वीडियोस लेक्चर देख सकते हो जो डेमो लेक्चर होंगे, फिर आपको प्रोफाइल में जाना है, प्लान को परचेज करना है, कोर्सेज को एंजॉय करना है। एक ही सब्सक्रिप्शन में आप सभी कोर्स अवेल कर पाओगे और आप यहाँ पे पीडीएफ भी जो है डाउनलोड कर सकते हो। पाकिस्तान की सरकार और जो Pakistani Taliban है उनने नाइन्थ ऑफ नवंबर को जो है एक पीस टॉक यहाँ पे साइन किया था, मतलब एक ceasefire को जो है यहाँ पे साइन किया था कि हमारे बीच में जो भी डिफरेंसेस हैं उनको हम शांति से एक टेबल पे बैठ के जो है यहाँ पे सॉल्व कर लेंगे।
अब ये Tehreek-e-Taliban है क्या? देखो, पहली बात तो ये बहुत ही खतरनाक ग्रुप है। जी हाँ, इसको Pakistani Taliban के नाम से जाना जाता है। जो पश्तून इस्लामिस्ट आर्म्ड स्टूडेंट हैं उनका ये ग्रुप था और उन्होंने जो है इसको यहाँ पे फॉर्म किया है। इसमें वेरियस स्टूडेंट आपको देखने को मिलेंगे जो कि अफगान और पाकिस्तान की बॉर्डर में रहते हैं। अब आप यहाँ पे बोलोगे कि TTP को यहाँ पे फंड कौन करता है? TTP यहाँ पे इतना बड़ा ग्रुप है, इतने सारे ये अटैक कंडक्ट करता है, तो इनको कहीं ना कहीं से यहाँ पे फंड जरूर मिलता होगा। जी हाँ, इनको फंड करता है अलकायदा। अलकायदा इनको आइडियोलॉजिकल गाइडेंस प्रोवाइड करता है। इसके अलावा इनके जो टाइज हैं अलकायदा से वो बहुत अच्छे हैं। 2019 में अमेरिका का जो डिपार्टमेंट है उसने यहाँ पे एक रिपोर्ट पब्लिश करी जिसमें ये बताया गया कि करीब 3000 से लेके 4000 तक TTP के पास मिलिटेंट हैं, मतलब इनके पास 3 से 4000 लोग हैं। अब आज चल रहा है 2021, तो इनकी जो संख्या है वो बहुत ज़्यादा यहाँ पे हो गई होगी। मेनली अगर हम बात करें तो ये किस एरिया में ऑपरेट होते हैं? देखो, ये जो है ना इस एरिया में मेनली ऑपरेट होते हैं जो पाकिस्तान और अफगानिस्तान का बॉर्डर है उसमें। Pakistani Taliban और पाकिस्तान की जो फोर्सेस हैं उनके बीच में कई बार जो है यहाँ पे फाइट भी हुई, लेकिन ये जो है पाकिस्तान से अफगानिस्तान की तरफ चले जाते हैं, फिर कुछ समय बाद अफगानिस्तान से जो है यहाँ पे वापस आ जाते हैं, तो वापस आते हैं तो इनका रीइंफोर्समेंट यहाँ पे हो जाता है। और ये इतना खतरनाक ग्रुप है, एक बार अमेरिका ने ड्रोन स्ट्राइक करी थी इनके ऊपर 2010 में, तो TTP Tehreek-e-Taliban Pakistan ने यहाँ पे यूनाइटेड स्टेट को एक वार्निंग दी थी कि अब हम आपकी जो सिटीज हैं, मतलब अमेरिका में जो सिटीज हैं, उनको यहाँ पे टारगेट करना शुरू करेंगे। इसके अलावा 2009 में भी एक सुसाइड अटैक हुआ था सीआईए फैसिलिटी पे जो कि अफगानिस्तान में है, और इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी ली थी TTP ने। इसके अलावा टाइम्स स्क्वायर जो काफी फेमस है न्यूयॉर्क का, उसमें भी बॉम्बिंग हुई थी 2010 में और इसकी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी ली थी TTP ने, Tehreek-e-Taliban Pakistan. और इस ग्रुप को पाकिस्तान की सरकार ने 2008 में ही बैन कर दिया था। इनके बैंक अकाउंट को फ्रीज कर दिया, इनके एसेट्स को भी यहाँ पे फ्रीज कर दिया और मीडिया अपीयरेंस पे भी बैन लगा दिया। इसके अलावा गवर्नमेंट ने यहाँ पे रिवॉर्ड इशू किए, Tehreek-e-Taliban Pakistan के इंपॉर्टेंट लीडर्स थे उन पे यहाँ पे इनाम भी रखा गया कि अगर आप हमको इन लीडर्स का पता बताओगे तो हम आपको इनाम देंगे। और देखो, सिर्फ यही नहीं, एक बहुत ही मैसिव अटैक मैं आपको बताता हूँ। मेनली ये अटैक 2017 में हुआ था पाकिस्तान में। एक आईईडी प्लेस कर दिया गया था वेजिटेबल क्रेट में और ये वेजिटेबल मार्केट में यहाँ पे एक्सप्लोजन हुआ, जिसके बाद करीब 25 पीपल्स जो है यहाँ पे मारे गए। इसके अलावा 87 जो है यहाँ पे इंजर्ड हुए। और आज के समय Pakistan, America, Canada, United Kingdom, इन सब देशों ने यहाँ पे बैन करके रखा हुआ है इस टेररिस्ट ग्रुप को। और एट लास्ट एक बहुत ही बड़ा क्वेश्चन जो है यहाँ पे खड़ा हो जाता है इमरान खान के ऊपर, पाकिस्तान की सरकार के ऊपर, कि अब पाकिस्तान की सरकार जो है यहाँ पे क्या करेगी, क्योंकि एक तरफ पाकिस्तान की सरकार के पास यहाँ पे पैसे नहीं है, उनकी जो इकोनॉमी है वो डाउनफॉल पे जा रही है। अब ये कैसे यहाँ पे मैनेज करेंगे? और देखो, ये सिर्फ पाकिस्तान की बात नहीं है, इन्होंने म्यांमार तक में अटैक किया है। तो इन फ्यूचर अगर इनको नहीं रोका गया तो ये कुछ बड़ा कर सकते हैं। और इनको रोकने के लिए एशिया की जो इंपॉर्टेंट कंट्रीज हैं उन सबको एक साथ जो है यहाँ पे अलायंस बनाना चाहिए और बिल्कुल इनके अगेंस्ट में यहाँ पे वर्क करना चाहिए। तो अंत में आप अपने ओपिनियन कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करना। इसी के साथ ये तंत्र इस वीडियो का सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।